राष्ट्र निर्माण के लिए महात्मा गांधी के विचार आज भी पूरी तरह से प्रासंगिक है। गांधी जी के सत्य और अहिंसा के संदेश पर चिंतन मनन करना हमारी दिनचर्या का हिस्सा होना चाहिए। सत्य और अहिंसा का उनका संदेश हमारे आज के समय में और भी अधिक आवश्यक हो गया है। किसी भी उद्देश्य के लिए संघर्ष करने वाले लोगों, विशेष रूप से युवाओं को गांधी जी के अहिंसा के मंत्र को सदैव याद रखना चाहिए, जो कि मानवता को उनका अमूल्य उपहार है। कोई भी कार्य उचित है या अनुचित, यह तय करने के लिए गांधी जी की मानव कल्याण की कसौटी हमारे लोकतंत्र पर भी लागू होती है। लोकतंत्र में सत्ता एवं प्रतिपक्ष दोनों की भूमिका महत्वपूर्ण होती है। राजनैतिक विचारों की अभिव्यक्ति के साथ साथ देश के समग्र विकास और सभी देशवासियों के कल्याण के लिए दोनों को मिलजुल कर आगे बढ़ना चाहिए।